Hello YouTube and welcome to technical alive YouTube channel. मेरा नाम है जुनेद अहमद और आप देख रहे हैं technical alive YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि picsart application में आप लोग अपनी मनपसंद के फ़ॉन्ट्स को कैसे ऐड कर सकते हैं, जैसा कि हमारा professional Urdu font Jameel Noori Nastaleeq. तो picsart application में फ़ॉन्ट्स को ऐड करना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस थोड़ी सी समझने की ज़रूरत है और उस तरीके को जानने के लिए आपने इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। कहीं से भी वीडियो को स्किप या फॉरवर्ड नहीं करना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा कि picsart application में आप लोग अपनी पसंद के फ़ॉन्ट्स को कैसे ऐड कर सकते हैं, कैसे उसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन के बटन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लें, ताकि हमारे आने वाली हर नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो बिना टाइम ज़ाया किए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो picsart application में अपनी पसंद के फ़ॉन्ट्स को ऐड करने के लिए हम आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। और स्टेप नंबर वन है कि आपने गूगल क्रोम को ओपन करना है। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद गूगल पर आपने सर्च करना है jameel nori nastaleeq। ये लिखकर जैसे ही आप सर्च करेंगे फर्स्ट पे आपके पास वेबसाइट आ जाएगी। आपने इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके पास प्रोफेशनल उर्दू फ़ॉन्ट्स आ जाएंगे। वैसे यहाँ पर मैं सिर्फ उर्दू फ़ॉन्ट्स को picsart में ऐड करने का तरीका बता रहा हूँ। अगर आप इंग्लिश फ़ॉन्ट्स को भी डाउनलोड करें और इस तरीके को इस्तेमाल करें तो भी आप इंग्लिश मनपसंद के फ़ॉन्ट्स जो हैं वो picsart में इंस्टॉल कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर jameel nori nastaleeq font को यहाँ पर डाउनलोड फ़ॉन्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। और यहाँ पर ये डाउनलोड के ऑप्शन पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा मेरे पास ये फ़ॉन्ट जो है डाउनलोडिंग पर लग जाएगा। और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पर jameel nori nastaleeq font जो है वो डाउनलोड हो चुका है। अब हम इसे कर देते हैं मिनिमाइज़। एंड स्टेप नंबर टू के आपने अपने मोबाइल की फ़ाइल मैनेजर में जाना है। फ़ाइल मैनेजर में जाने के बाद आपने अपनी इंटरनल स्टोरेज को क्लिक करना है और इंटरनल स्टोरेज पे क्लिक करने के बाद आपने चले जाना है अपने डाउनलोड फोल्डर में, जहां पर आपने फ़ॉन्ट को डाउनलोड किया। ये रहा डाउनलोड फोल्डर, आपने इस पर क्लिक करना है एंड इस पर क्लिक करने के बाद आपने jameel nori nastaleeq font को यहाँ पर सर्च करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि jameel nori nastaleeq कशीदा जो हमने फ़ॉन्ट डाउनलोड किया वो हमारे पास डाउनलोड फोल्डर में पड़ा हुआ है। अब आपने इस फोल्डर पर क्लिक करना है। इस फोल्डर पर क्लिक करने के बाद आपने इस फोल्डर को एक्सट्रैक्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, यानी कि इसकी फ़ाइल को एक्सट्रैक्ट कर देना है। और यहाँ पर आपने एक्सट्रैक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और ये फाइल एक्सट्रैक्ट होके आपके पास आ जाएगी। एक फोल्डर और नया आ जाएगा आपके पास। आपने यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने टी टी एफ फाइल को सिलेक्ट करना है। बट उससे पहले काफ़ी मोबाइल्स में ये एक्सट्रैक्ट फोल्डर का ऑप्शन नहीं आता, तो उसके लिए आपने क्या करना है, आपने प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ पर ये जेड आर्चीवर की फ़ाइल एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। इससे, इसके ज़रिए आप एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे अपने किसी ज़िप फोल्डर को। तो यहाँ पर आ जाने के बाद अब इस फाइल को आपने सेलेक्ट करना है, jameel nori nastaleeq T T F file है, आपने इस पर सिलेक्ट करना है एंड इसे सिलेक्ट करने के बाद आपने इसे यहाँ से कॉपी कर लेना है। इसे कॉपी करने के बाद आपने बैक जाना है और बैक जाने के बाद आपने इसी आपकी इंटरनल स्टोरेज में picsart का फोल्डर होगा, आपने यहाँ पर picsart के फोल्डर को सर्च करना है, जैसा कि यहाँ पर ये रहा picsart का फोल्डर। आपने यहाँ पर क्लिक करना है एंड स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपने फॉन्ट्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फॉन्ट्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर ला के इसे टी टी एफ फाइल को पेस्ट कर देना है। नोट, टी टी एफ फाइल को ही आपने सिलेक्ट करके यहाँ पर पेस्ट करना है, यही फॉन्ट की फ़ाइल होती है। तो आपने इसे कर देना है मिनिमाइज। स्टेप नंबर तीन के अब आपने picsart application को ओपन करना है और फॉन्ट अप्लाई करने के लिए अपने फॉन्ट को सिलेक्ट करना है, लिख लेना है कुछ, और यहाँ पर आपका वो फॉन्ट नहीं आएगा। आपने यहाँ पर एरो के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड एरो के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो भी जितने भी फॉन्ट्स आप ऐड करेंगे picsart में अपनी मनपसंद, वो आपके माय फॉन्ट्स के ऑप्शन पे आएंगे। जैसा कि यहाँ पर माय फॉन्ट्स के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं jameel nori nastaleeq कशीदा फॉन्ट जो हमने इंस्टॉल किया, ऐड किया picsart application के फोल्डर में, वो यहाँ पर आ चुका है। तो मैं जैसे ही यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमने फॉन्ट अप्लाई किया वो अप्लाई हो चुका है। तो ये तो सिर्फ मैंने उर्दू फ़ॉन्ट्स को ऐड करने का एक आइडिया बताया। आप इंग्लिश प्रोफेशनल और अपनी पसंद के फ़ॉन्ट्स को डाउनलोड करके इस तरीके को इस्तेमाल करते हुए picsart application में अपनी मनपसंद के फ़ॉन्ट्स को ऐड कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें मैंने आपको picsart application में अपनी पसंद के फ़ॉन्ट्स को ऐड करने का तरीका बताया। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी और मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ को देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और अपनी राय का इजहार अपने वैल्यूएबल कमेंट के जरिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। और इसी के साथ साथ अगर आप मुझे सोशल मीडिया पर ज्वाइन करना चाहते हैं, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, इन तमाम के सोशल लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आप इजीली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपनी कीमती राय से मुझे आगाह कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लाजमी लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।